जय स्री राम, जय हन्मान, ओम स्री हानुमंते नमा, हन्मान जी का आशिर्वाद सदा आप पर बना रहे, हन्मान जी के आशिर्वाद से आपका भग युदे हो, जीवन में सुक्सम्रिदी सो भग बड़े, आपका कल्यान हो, निश्चे पेंपतीते, बिने करें सन्मान, तिही तुला रासिवारों 23 जन्वरी सनिवार का दिन कृतिका नचत्र सुकल योग में आज आपकी रासी तुला पर सुर्ज और राहु का प्रभाव है सनी की छाया है सुक्र और चंद्रमा की दिरिष्टी है कृतिका नचत्र सुकल योग में बड़ी सफलता खुसकबरी भाग में धन संपत्ति का सुक और जीवन में खुसियों को बढ़ाने वाला सुर्ज और राहु आपके जीवन में कोई सुभ्योग बना रहा है जो आपके जीवन को बदल कर रग देगा तुला रासी वारो सनीवार का दिन है राहु की स्थिती सनी की स्थिती सुक्र और चंद्रमा की द्रिष्टी आपकी रासी तुला पर इतना सुंदर योग बना रहा है जिससे आपका भग्य अवस बदलेगा तुला रासी वारो आज सुंदर मुख चमकीला ललाट कार्ज कुसलता से परिपुन सिग्र उनती तरक्की करने वाला तुला रासी के जातक आज आप महतोकांची होंगे उर्जावान होंगे आज जीवन में आपको सब कुछ मिलेगा अच्छा मित्र अच्छा जीवन साथी क्योंकि आज राहु का परभाव आपकी रासी तुला पर अतिसुब है जब राहु सुब होता है तो जीवन में बड़े बड़े परिवर्तन होते हैं जब राहु सुब होता है तो भाग्य में उन्नक्ति होती है जब राहु सुब होता है तो आपके जोत्सा में ब्रदी होती है जब राहु सुब होता है तो अचानक आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होता है आज सुर्ज और राहू का परभाव है कृतिका नच्छत्र में राहू बना बलवान हो जाता है राहू आपकी रासी तुला के अश्टम भाव में बैठा है जिसकी दृष्टी आपकी रासी तुला के दूतिय भाव पर है रावू आपके भग्यस्थान, आपके कर्मस्थान और आपके धनस्थान को परभावित कर रहा है वही सनी की छाया है, सनी विरस्पती बुद्ध के साथ आपकी रासी तुला के चतुर्त भाव में बैठा है सनी जिसकी दिरिष्टी आपकी रासी तुला के कर्म भाव पर है आपकी रासी तुला के लाभ भाव पर है वही सुक्रे आपकी रासी तुला के तिर्थिय भाव में बैठ कर आपके प्राक्रम को चार चांद लगा रहा है सांदार दिन, सांदार दिन, सांदार योग यानि आज भाग्य में कोई बड़ा बदलाव अवस होने वाला है आज आपके जीवन में आपका आत्म विश्वास, आपका उलसा आपको बहुत कुछ देगा अपने जीवन में हर काम में आप विजय प्राप्त करेंगे जीवन की खुसियों को बढ़ाने वाला सुर्ज और राहू का परभाव कृतिका नच्छत्र सुक्लियोग में तुलारासी के जीवन में कोई बड़ा बदलाव लेकर आएगा आज सनीवार का दीन है हनमान जी का दीन है हनमान जी का दरसन करें हनमान जी की पूजा करें क्योंकि राहू का परभाव है सनी की छाया है सुक्र चंद्रमा की दिरिष्टी है तो ऐसे में हनमान जी का सिर्वाद आपके भग्य को बदल कर रख देगा तो दुलारासी वारो गिस्तार से रासी फल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का सुम मूरत गरा नचत्र की दसा आज का पंचांग आज 23 जन्वरी सनिवार का दिन है पौसमा सुकल पच की दसहीती थी कृतिका नचत्र सुकल योग सुर्ज और राहू का प्रभाव सनी की छाया सुक्र और चंद्रमा की दिरिष्टी कृतिका नचत्र में आज आपके लिए सुम मूरत बारा बच कर बारा मिनर से रातरी आठ ब कदल कर रख देगा अगर आप कर्म योगी हैं मेहनत करते हैं अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं आपकी इरादे मजबूत हैं तो आज आपका भग्य अवस बदलेगा आज आपके जीवन में सुख अवस प्राप्त होगी आप सिग्र उनती तरक्की करेंगे कार्ज परिपुर्ण होंगे आज का दिन तो भग्य में बड़ा परिवर्तन का योग लेकर आया है आज का राभुकाल सुबह 9 बच कर 33 मिनर से 11 बच कर 13 मिनर तक राभुकाल के दौरान किसी भी सुख काम का स्री गरेस ना करें आज कृतिकान अच्छत्र है सुक्लियोग है और चंद्रमा की दिरिष्टी है दिन की सुरवात पूरग दिशा की तरफ से ना करें आपके लिए लख्की कलर नीला होगा आपका लख्की नंबर 6 होगा तो तुलार 80 बारो आज सली की छाया आपकी कृणली में चंद्रमा की स्थिती राभु का परभाव ग्रहों की दसा ग्रहों की अंतरदसा आपकी कृणली में ग्रहों की स्थिती किस भाव में कौन सा गरह बलवान है आपकी जीवन में कौन सा गरह सुग योग बना रहा है सुर्ज चंद्रमा बुद्ध सुक्रमंगल विरस्पती सनी राहु और कीतु की स्थिती कैसी है इस पर हम बात करेंग तो आज राहू आपकी रासी तुला के अश्टम भाव में बैट कर बड़ा बल्बान हो रहा है जिसके कारण आपको अच्छा फल मिलेगा आपकी पुरानी समस्याओं का समापन होगा क्योंकि आज चंद्रमा का उदै भी आपकी रासी तुला के अश्टम भाव में होगा चंद्रमा अश्टम भाव में उदै होकर आपके सत्रु का नास करेगा आपके जीवन में जो भी खरापची चल रहा है आपके जीवन में जो भी कस्ट है जो भी परिसानी है वो दूर होगी जीवन से असुब परभाव को दूर करेगा लाभ यस और सम्मान की जिदगी देगा आज सनी की छाया आपकी रासी तुला पर अतिसुब है क्योंकि सनी के साथ विरस्पती है सनी और विरस्पती मिलकर आपको तेजस्वी महत्वकांची बना रहा है जीवन के परती आपका सोच काफी पॉजिटिव होगा और आप हर मुस्किल में भी जीत हासिल करेंगे अपनी च्छा की पूर्ती करेंगे इस दौरान आप एनरजेटिक होंगे सुर्ज और राहु का परभाव धन कमाने का साधन देगा आज सुक्र आपके जीवन में खुसाली भी देगा सुक्र की दृष्टी है आपके दिल में बहुत दिनों से जिस चीज को प्राप्त करने की इच्छा थी उस इच्छा की पूर्थी आज आप कर पाएंगे आज जोस से भरा जीवन होगा जिन्दगी में रोमांस होगा रोमांच होगा आप किसी के तरफ आकरसित हो सकते हैं आपके जीवन में प्यार बढ़ेगा आपके जीवन में धन बढ़ेगा आज सुक्र का प्रभाव आपको सहसी, महतो कांची और आपके जीवन में जोस उमंग उत्सा को बढ़ाएगा आज सफ़ता कामियाबी धन्स औभग्य का सुन्दर योग है क्योंकि सनी, बुद्ध और विरस्पती के साथ आपकी रासी तुला के चतुर्थ में बैठा है आज आप धन कमाएंगे, अपने जीवन में सुक्सम्रिधी अवस प्राप्त करेंगे सुर्च के कारण आज आप कर्म योगी बनेंगे कर्म से इंसान सफलता प्राप्त करता है, कर्म से इंसान ज्यान प्राप्त करता है, कर्म से इंसान धन प्राप्त करता है आप जितना कर्म योगी बनेंगे भाग्य उतना ही आपका साथ देगा आज तुलारासी के जीवन में बड़ा मंगलकारी योग है जो आपके भाग्य को चमकाएगा आपकी सोई हुई किस्मत को जगाएगा तुलारासी वारो आज सनिवार का दीन है हनमान जी का दर्सन अवस करें हनमान जी की पूजा करें हनमान जी का दर्सन हनमान जी की पूजा आपकी किस्मत को चार चांद लगाएगा हनमान जी के आसिरवाद से आज आपको बहुत कुछ मिलेगा हनमान जी के आसिरवाद से सुख सांती समरिधी सफलता सो भग्य आपको प्राप्थ होगा तुलारासिवारो आज सत्थ के रास्ते पर चलना सिखें अपने काम पर फोकस करें आज नौकडी बैपार में बड़ा लाब होने का योग मिल रहा है आज आप सारीरिक सुख भोगेंगे बिलास आनंद के साथ आपकी जिन्दगी गुजरेगी भग्य में सांतार सफलता का योग है अपने आत्विस्वास उत्सा को बना कर रखे आज इस्त्री से प्यार मिलेगा अच्छे परिनाम मिलेंगे आज आप भग्य साली बनेंगे नौकडी में रोजगार के छेतर में कोई बड़ी उपलब्धी आपको प्राप्थ होगी बैपार के छेतर में आप धन कवाएंगे अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने ग्यान के बल पर कोई बड़ी काम्यावी हासिल करेंगे आज कृतिका नचत्र सुकल योग में तुलारासी वारो के लिए सांत सुखी स्वाभिमानी जीवन स्वाभग्य साली योग कर्म से धन कमाने वाला सुखी संपन जीने की इच्छा रखने वाला अपनी ताकत पर अपने मेहनत पर गर्व करने वाला और अपने जीवन में अच्छे परिनाम प्राप्त करने वाला सुन्दर योग तुलारासिवारों के लिए आज का दिन तो भग्य को बदलने वाला दिन है आपके इरादे मजभूत होंगे बुलंद होंगे आज इस्त्री से लाब होगा हर कठिन से कठिन स्थिती पर भी आप विजय बनेंगे यानि आज किस्मत का साथ है भाग्य के सितारे आप पर बुलंद है दुलारासिवारो ऐसा योग जीवन में बार बार नहीं आता दिन की अंकल्प के साथ होगी आज जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए आपको संघर्स नहीं करना परेगा भग्योदे का योग है हर महतो कांचा की पूर्ती होगी लाब होगा मान समान बढ़ेगा जीवन में बड़ी सफलता मिलेगी बड़ी खुस खबरी मिलेगी आज अति उत्तम है भग्य का साथ अवस मिलेगा तुलारासिवारों के लिए घर परिवार में उन्नती का योग है घर परिवार में तरकी का योग है घर परिवार में धन का आना जीवन में सफलता मिलना परिवार का साथ मिलना आज हर तरह से सुख समरिधी स्वभग्य प्राप् करने वाला दिन है अपने हाथों से काम करें तो भग्य में विर्धी होगी सफलता मिलेगी काम्याभी मिलेगी आज हनमान जी का आसिरवाद आपकी च्छाओं की पूर्ती करेगा आज सनिवार का दिन है किसी भी हनमान मंदिर में जाकर हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की आर जहां दूर होगी और आप बहुत तेजी से उन्नती करेंगे आज का दिन बड़ी खुसी देगा सुब दिन है सुन्दर योग है भग्य चमक रहा है लाब मिलेगा सफलता मिलेगी काम्याबी मिलेगी तुलारासी वारो कृतिकान चत्र सुकल योग में आज भग्य बदलने वा सुक मिलेगा धन मिलेगा सफलता प्राप्त होगी तुलारासी वारो आज हनमान जी का दर्सन करें दिन की सुरुवात हनमान जी के दर्सन से करें आपका दिन सफल होगा कार्ज सिद्धी होगी उन्नती होगी तो तुलारासी वारो ग्रोह पराधारित अपने रासी फल के लि वाव सनी की छाया सुक्र चंद्रमा के दृष्टी तुलारासी के जीवन में सुक्धन सुबलाब का सुन्दर योग लेकर आया है आज भग्य अवस्चमकेगा आप मेहनत करते जाएं तो तुलारासी वारो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे इसी रासी फलकार्जक्रम में तब तक ले मुझे आज्या दें आपका दिन सुब हो जै सुरी राम जै हन्मान तुलारासी वारो आपने रासी फलको लाइक करें सस्क्राइब करें कॉमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देपता का नाम लिक है जै सुरी राम जै हन्मान संकट से रच्छा करो हे महावीर हन संकत मोचन किर्पानिधान जय हर्मान जय जय हर्मान जय स्रीराम जय हर्मान